दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मैंने वाट्सप यूपर एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आप सभी को बदाया था कि वह कौन से तीन तरीके हैं जिनके मदद से जो है हम बिना किसी अन्नोन नंबर को अपने कॉंटेक्ट में और फोन वोक में एड किया हम उसे वाट् वीडियो को दे दूँगा आप जाके देख लेना और यहां पर आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं अगें वाट्सप की बारे में जहां पर हम जानेगे कि यह जब एक सेंडर वाट्सप सेंड कर देता है मैसेज को डिलीट कर देता है तो डिलीटेट मैसेज को हम कै जानेंगे कि भाई उसने आखिर लिखा क्या था तो यहां पर जो है मैं आप सभी को एक अप्लिकेशन सजेस्ट करूंगा तो चलिए आज की इस वीडियो में जानेंगे इस अप्लिकेशन को और उससे फिले दोस्तों हर बार के तरह इस वीडियो को जल्दे से लाइक कर दीज चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को सुरू करते हैं मेरा नाल में वीवेक और आप देख रहे हैं टेक्निकल वीवेक यडियोट चैनल नमस्कार जोस्तों तो हम आचुके हैं मेरे स्मार्टफोन के अंदर में तो यहां पर जो जो अगर आपको इस अप्लिकेशन को डाउलोड करना तो सबसे पहले तो आप चले जाए डिस्क्रिप्शन में वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा और वहां सा बड़े आराम से डा सबसे आपको करना यही जैसे ही आप इसको टाइप करोगी यहां पर आजाए सबसे पहले अप्शन मेंLe survived प्लस इसको आपको क्लिक कर लेना और यह आपको इंस्टओल चरफ फरक्र कर लेन्हां यहां पर जो कर यहां पर चैंशन को ओपन करते हैं तो यह रहां वहां और option आएगा कि भाई जीते भी आपके पास messenger apps होंगे जैसे कि अगर facebook messenger वगरे भी आपके पास हैं तो उनके पिए options आएगे कि भाई आप उनको भी enable करना चाहते हो क्या तो उनके भी message deleted होने कि अगर उसमें होते option तो वह भी आपको यहाँ पर show करेगी कि क्या deleted होई तो कुछ इस तरीके बहुत सारे आपको options मिल जाएंगे आप एक एक करके जो है application को select कर लेना कि कौन सा application की जो आप enable करना चाहोगे यह वाली facility जहां पर आपको यह बता जाएगा क कौन सा message जो है वह delete और कौन सा नहीं अब हम बात करते हैं यहाँ पर वर्ट्स रिमोब की जब आप वह कर लोगे उसके बाद आपके पास यह शारे options यहाँ पर आ जाएंगे तो यहाँ सबसे पहले option detected यहाँ पर मतलब जो भी message at a time delete होई है आपके WhatsApp के अंदर में वह detect होके य यह जो detect option होगे सबसे पैसे options हो जाते है उसके बद यहाँ पर यह option में जाती है जो कि मुझे कुछ खास नहीं लगी जहाँ पर audio क्या कर डिलीटेड होई है वह सारे आजाएं कि images क्या कर डिलीटेड होई है तो यहाँ पर आ जाती है उसके बद यहाँ पर option मिलता है WhatsApp का WhatsApp का अंतर जो भी contact है उसमें आपने किस से क्या बात है कि वह सारे कुछ यहाँ पर आजाएंगे तो चाहिए वह डिलीट हो या ना हो उससे फर्कने पड़ता जो भी contact है उनसे आपने क्या बात की है यह सारा कुछ इसमें आ जाएगा फिर आता है यहाँ पर WhatsApp Business अगर आपके WhatsApp Business का app है मेरे पास है इसलिए यहाँ पर इसके भी chatting वह सारे मेरे पास आ चुके है तो यहाँ पर WhatsApp Business का भी chat सो आपके सामने आ जाएंगे उसके पर यहाँ पर बात करते हैं इस वाले option कि यहाँ कि डिलीट किस को क्लिक करें देते हैं तो यहाँ पर is everything यानि कि सभी चीज को य यहाँ पर आपके पास data है इस app के अंदर में वह सब कुछ यह डिलीट कर देगा उसके बाद यहाँ पर आता है तो यहाँ पर देखिए photos, music and videos जो भी होंगे जो भी डिलीट हुए है और जो भी आपके पास से भीजेगे हैं वह सारे यहाँ पर आ जाएंगे उसके बाद यह पर आपके बाद करेंगे तो कुछ इस तरीके से काम करते है और इसके बाद यहाँ पर आप एक एक कॉंटेक्ट को चूज कर सकते हो कि बाई किसके कांटेक्ट में आपको जाने आपके जो भी कॉंटेक्ट होंगे WhatsApp के अंदर जिन से बात ही करोगी इक यह करके आप उसको च आपको चली जाएगा तो यहाँ पर जोस्तो एक चीज में आपको साफ में शेर करना चाहता हूं कि जो मैंने WhatsApp नमबर शेर किया आप सभी के लिए डिस्क्रिश्ट नमब निक में जाएगा वहाँ पर आपको फ्रेक्ट कर सकते हो टेक के लिएटेट जोसो मैंने आप सभी को वजा ता कि टेक के लिएटेट क्यों करना है लेकिन यहाँ पर कुछ लोग कोशन कर रहे हैं कि वाई SEO के उपर वीडियो बनाईए तो भाई Search Engine Optimization SEO के उपर में वीडियो बना तो दूँगा जरूर क्योंकि आपकी डिमांड है लेकिन यहां पर आप ज़रा खुदी सोचो कि वो टॉपिक के उपर मेरे वीडियो नहीं बनते हैं, नुझ बनते हैं टेक के उसफेंट पर आप ज़र को अगर अच्छी दिज़ोगना गरे यह उजिक में खुदे लिए में नेक्षाइग वीडियो में जैहींत मातरया